Hello Friends, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज बनाएंगे इस तरीके के footwear organizer जो कि बेसिकली बने हुए हैं वुडन से, और मैं ठहरी यहाँ पे फैब्रिक क्राफ्ट वाली। तो चलिए इसको फैब्रिक पे कैसे बनाते हैं ये देखते हैं। तो यहाँ पे लेना है चावल गेहूं की जो बोरी आती है, राइस बैग, आटा बैग, आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो। पहले इसे कट करेंगे। कट करने के बाद दो पीसेज मैंने ले लिए हैं। आपको यहाँ पे 9.5 इंच का रेडियस रख के सर्कल कट करना है। तो देखिए इस तरीके से डबल फोल्ड कर लिया है और डबल ही पीस लिया है मैंने, ताकि एक साथ दो सर्कल कट हो जाए। एक पॉइंट बना लीजिए कॉर्नर पे। हमें रेडियस रखना है यहाँ पे 9.5 इंच का, तो इंची टेप फिक्स रहेगा। एक साइड बस इस तरीके से घुमाते घुमाते हमें निशान लगा लेना है। मैंने निशान लगा लिया। अब सारे मार्क को आपस में मिला लेंगे। अब इसी निशान पे इसे कट कर लेना है। दो सर्कल आ गए हैं हमारे पास। एक निशान कहीं भी लगा लीजिए। अब इस निशान से इस निशान तक हमें 3 इंच का डिस्टेंस लेना है। ये डिस्टेंस टोटल 3 इंच का है। अब पूरा हमें मेजरमेंट लेना है, तो कहीं भी एक निशान से इंची टेप रख लीजिए और इसे चारों तरफ से घुमाते हुए मेजरमेंट लेते हैं। तो यहाँ पर दूसरे मार्क तक आ गए हैं। 56.5 इंच का आ रहा है पूरा हमारा मेजरमेंट। ये मैंने लिख दिया। यहाँ पे डिस्टेंस है 3 इंच का, तो थोड़ा सा याद के लिए मैंने यहाँ पे लिख दिया है, ठीक। अब यहाँ पे क्या करेंगे, हाइट लेनी है आपको 11.5 इंच। हाइट आप अपने फुटवेयर के हिसाब से भी ले सकते हो। दो सर्कल के पीसेस मैंने कट कर लिए हैं बढ़ाकर इस तरीके से। अब इसे अंदर की तरफ डबल फोल्ड करते हुए पूरे पर स्टिच कर लीजिए। तो इस तरीके से दोनों फ्रेम हो जाएंगे। लंबे वाला पीस लिया है, लेंथ है इसकी 56.5 इंच और इसकी विड्थ है 11.5 इंच। इसको भी इसी तरीके से डबल फोल्ड करना है और पूरे को स्टिच कर लेना है। छोटा पीस लिया है, लेंथ है इसकी 12 इंच और विड्थ है इसकी 4 इंच, पूरे पर स्टिच कर लेना है। लंबा पीस लिया है एक, पूरा ज्वाइन कर लिया है, 94 इंच इसकी लेंथ है और इसकी विड्थ जो है वो है 9 इंच। पूरे पर इसको भी स्टिच कर लेना है कपड़े को रखे। मैंने सारा देखिए स्टिच कर लिया है। अब मैं इसका मेजरमेंट आपको बता देती हूँ। सर्कल को क्रॉस में प्लस में क्विल्ट कर लिया है, ब्लू वाला पीस टॉप पर और ये जो ग्रीन वाला है ऊपर लंबा वाला, इससे पॉकेट बनानी है। देखिए किस तरीके से स्टिच किया है। मैंने लाइनिंग को ऐड नहीं किया, आप चाहो तो लाइनिंग भी लगा सकते हो। अब इन सबका आपको फाइनल मेजरमेंट बताती हूँ। तो ऊपर जो ग्रीन वाला है इसकी लेंथ है 94 इंच और इसकी जो विड्थ है ये है 9 इंच। ब्लू वाला पीस लेंथ है 56.5 इंच इंटू 11.5 इंच। छोटा वाला पीस ये है लेंथ 12 इंच और विड्थ है 4 इंच। 9.5 इंच का रेडियस लेके दो सर्कल कट कर लिया है, ठीक। सारे मेजरमेंट हो गए। ये जो ब्लू वाला पीस है इस पर हम लगाएंगे जिप। जिप की सीधी साइड नीचे की तरफ, उल्टी साइड ऊपर की तरफ, पूरा एक कॉर्नर से लेके दूसरे कॉर्नर तक हमें स्टिच करना है और टॉप स्टिच लगा लेना है। मैंने स्टिच करके टॉप स्टिच लगा लिया।
ये देखिए, अब यहाँ से वन इंच का आप डिस्टेंस ले लीजिए। आपको अप्रोक्सीमेट वन इंच का गैप लेना है यहाँ पे, ये स्टिचिंग में चला जाएगा। अब यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको सेवन इंच का गैप लेना है। तो मेरा एक निशान गलत लग गया था तो उसको प्लीज़ इग्नोर करिएगा। सेवन इंच का आपको डिस्टेंस लेना है। पूरे इस पीस पे आप सेवन इंच पे मार्क लगा लीजिए। ये हमारा सेवन इंच का डिस्टेंस हो गया। ये जो मार्क लगा है इसको मैं यहाँ पे कट कर लेती हूँ, क्योंकि यहाँ पे लाइन के बाद, क्योंकि ये जो है निशान नहीं है। तो आपको पहले वन इंच का निशान लगाना है, इसके बाद सेवन सेवन इंच के डिस्टेंस पे आपको गैप ले लेना है। वन इंच का जो डिस्टेंस लगाया था यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर दी है ताकि आपको समझ में आए ये हमारा स्टिचिंग में चला जाएगा। ये सेवन इंच का गैप है, ठीक है। तो जो निशान लगा था प्लीज़ उसे इग्नोर करिएगा। लास्ट में जो पीस का जो मेजरमेंट बच रहा है वो हमारी अगली पॉकेट बन जाएगी। ग्रीन वाला पीस ले लिया है, इसको भी सेम तरीके से वन इंच का डिस्टेंस छोड़ लेंगे ताकि हमारे स्टिचिंग में चला जाएगा। अब यहाँ से हमें इलेवन इंच का गैप लेना है, तो पहले पीस पे मैंने सेवन इंच का गैप लिया है और दूसरे वाले पीस में इलेवन इंच का। आप चाहो तो टेन इंच पे भी ले सकते हो। तो जो मैं ये डिवाइड कर रही हूँ पॉकेट, मैंने एवरेज बनाया है ताकि आप हील भी रख सको, फ्लैट भी रख सको, शूज़ भी रख सको। तो इस तरीके से मैंने थोड़ा सा एवरेज में ही पॉकेट बनाया है। तो आपकी मर्ज़ी है, आप चाहो तो टेन इंच पे बना सकते हो। सारे पीसेस पे इस तरीके से निशान लगाना है। देखिए इलेवन इंच पे लगाने के बाद थोड़ा सा हमारा पीस का जो फैब्रिक है बच रहा है, इसे लास्ट पॉकेट में ऐड कर देंगे, ठीक। तो अभी आप देखिएगा इस वाले पीस को इस पर अटैच करना है। तभी मैंने देखिए जो ग्रीन वाला पीस है ना, इसको थोड़ा सा चौड़ाई में कम लिया है। इस निशान पे निशान को रख लेंगे। अब यहाँ पे हमें सीधी सिलाई लगानी है, इससे पहले सब पिन अप कर लेते हैं। अगर आप स्टिचिंग में परफेक्ट हो तो आप निशान पे निशान को रखते हुए स्टिच कर लीजिए। मुझे आपको समझाना है तो मैंने यहाँ पे पहले देखिए पिन अप किया है। इस लाइन से इस लाइन को बैठाते हुए अच्छे से पिन अप कर लेंगे तो ये आपकी पॉकेट डिवाइड होती जाएगी। इसी जो पॉकेट की गहराई है आपको कितनी रखनी है, मतलब चौड़ाई, तो ये आप अपने अकॉर्डिंग भी रख सकते हो। जैसे मैंने इलेवन इंच लिया है, आप टेन इंच भी रख सकते हो। और जो नीचे वाले पीस पे मैंने निशान लगाया सेवन इंच पे, आप सिक्स इंच पे रख सकते हो। तो ये आपके फुटवेयर पे डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से रखना चाहते हो। जैसे मैं मिक्सअप पहनती हूँ, फ्लैट भी हील भी, तो मैं उसी तरीके से बना रही हूँ, एवरेज बिल्कुल। सब पे पिनअप कर लेंगे और जो लास्ट का कपड़ा बचेगा वो हमारी अगली पॉकेट बन जाएगी। देखिए हमारी इस तरीके की पॉकेट बन गई। बहुत ईजी है इसको बनाना। तो देखिए जो ग्रीन वाला पीस था मैंने इसको अलग से, मतलब चौड़ाई कम रखी है। छोटा वाला पीस है, इसको स्टिच करेंगे। तो देखिए एक कॉर्नर से एक कॉर्नर तक हमें सिलाई लगानी है। ये दूसरा पीस बन जाएगा और जो पॉकेट का एक्स्ट्रा कपड़ा बच रहा है ना ग्रीन वाला, ये हमारा एडजस्ट हो जाएगा। तो इसको पहले पीछे कर लेते वरना स्टिचिंग में दब जाएगा। तो आप पहले यहाँ पे डिस्टर्ब ना करें तो पिन कर लीजिए। एक सिलाई यहाँ पे लगा लेंगे। अब सब सिलाई से इसको डिवाइड कर लेंगे।
लास्ट वाले को ऐसे ही छोड़ देंगे। मैंने पूरा देखिए स्टिच कर लिया है, पॉकेट डिवाइड हो चुकी है, पिन को रिमूव कर लेंगे, डबल रनर ऐड कर लेंगे। मैंने डबल रनर भी डाल लिया है इसमें। अब देखिए क्या करना है, आपको लास्ट वाले को इस तरीके से ज्वाइन करना है। ये पॉकेट बन गई। लास्ट वाले को पकड़ लीजिए, इसको थोड़ा सा पीछे कर लेते हैं। यहाँ पे हमारा ये जो स्टॉपर है, छोटा पीस लिया है मैंने, इसको स्टिच करना है। दोनों की सीधी साइड आपस की तरफ रखना है और एक कॉर्नर से एक कॉर्नर तक पकड़ते हुए हमें पूरे पर सिलाई लगानी है। इस तरीके से कर लिए, यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगा लीजिए। मैंने सिलाई लगा ली। अब इसको पलट के इसके ऊपर टॉप स्टिच लगा लेंगे। मैंने टॉप स्टिच लगा ली। अब दूसरा साइड लेंगे। देखिए सीधी साइड आपस की तरफ, सारी पॉकेट बाहर की तरफ है। अब आपको फिर एक कॉर्नर से पकड़ना है एक कॉर्नर तक और पूरे पे सिलाई लगानी है। ये देखिए इसको पीछे कर लीजिए, तो इससे पहले हम पिन अप कर लेंगे ताकि स्टिचिंग में ही दबे ना। अब हमें देखिए अच्छा सा स्पेस मिल गया, आराम से स्टिच हो जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ से यहाँ तक पूरे पे सिलाई लगा लीजिए। मैंने सिलाई लगा ली। अब इसे भी पलट के हमें टॉप स्टिच लगा लेना है ताकि अच्छे से सेट हो जाए। यहाँ से यहाँ तक मैंने टॉप स्टिच भी लगा ली। देखिए अब क्या करेंगे, अब कोई काम नहीं है, पिनअप पिनअप जो किया था उसको निकाल लीजिए पिन को, और ये पॉकेट को ना आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हो। जैसे अगर बड़ा बनाऊंगी तो बहुत बड़ी पॉकेट हो जाएगी, तो मैं इसको डिवाइड कर लूँगी। देखिए कुछ भी फोल्ड बिना भी स्टिच कर सकते हो क्योंकि कोई धागे रेशे रफ एजेस नहीं है। तो आप सिंपली इसको यहाँ पे रख लीजिए। अभी मैं चौक से निशान लगा के आपको बताती हूँ। यहाँ पर ऐसे रख लेना है और हमें स्टिच करना। तो देखिए जो मैं निशान लगा रही हूँ ना चौक से, यहाँ पे ऐसे रखते स्टिच कर लीजिए। दूसरे वाले पे भी यहाँ पे मार्क कर देती हूँ। तो आप जब इस पर स्टिच करोगे तो ये दो पॉकेट में डिवाइड हो जाएगा। देखिए दो पॉकेट बनी है, बहुत गहरी तो नहीं है पर हाँ अच्छी है, आप फ्लैट इसमें रख सकते हो। सारी पॉकेट डिवाइड हो चुकी है। अब हम इसमें सर्कल को ज्वाइन करेंगे। तो सर्कल को रख के आपको मैं स्टिच करते तो नहीं दिखा रही, तो मैं यहाँ पे पिन लगा के पूरा आपको दिखाती हूँ कि मेजरमेंट मेरा परफेक्ट है। यहाँ पे कहीं भी छोटा बड़ा नहीं है। इस तरीके से मेजरमेंट ले लीजिए घुमा घुमा के कि आपका सर्कल सही आ रहा है या नहीं। अगर बाई चांस नहीं आता है सर्कल फिट तो आप जहाँ पे लास्ट में पॉकेट को चौक से निशान लगा के डिवाइड किया था उसको और थोड़ा सा दबा के स्टिच कर लीजिए। तो ये ट्रिक होती है सर्कल को फिट करने की। वैसे देखिए मेरा परफेक्ट मेज़रमेंट आ रहा है क्योंकि बिल्कुल स्टार्टिंग से ही परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ बनाया है इसको, कहीं भी छोटा बड़ा नहीं है। दूसरे सर्कल को भी आपको इस तरीके से रख के दिखा देती हूँ। यहाँ पे पिन कर लीजिए। सर्कल की सीधी साइड अंदर की तरफ रहेगी, मतलब ब्लू वाला पार्ट, और इसको ऊपर की तरफ रखिएगा। आप चाहो, आपकी मर्जी है, आप लाइनिंग भी लगा सकते हो इसमें। देखिए इस तरीके से पूरा मैं मेज़रमेंट लेके दिखाती हूँ आपको।
तो कहीं भी छोटा बड़ा नहीं है, आप बस इस तरीके से मशीन के फुट में लगाइए और पूरा एक सिलाई में स्टिच हो जाएगा आराम से। देखिए बिल्कुल परफेक्ट आ रहा है। दोनों को मैंने स्टिच कर लिया है। अब जिपर वाली साइड से इसको ओपन कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से पलट के सीधा करेंगे। सारे जो नीचे के जो कॉर्नर्स हैं ना, मतलब साइड्स, इसको अच्छे से बैठालते हुए सीधा करेंगे। ये देखिए आराम से स्टैंड हो जा रहा है और देखिए कितना प्यारा बना है, सारी पॉकेट डिवाइड है। अभी मैं आपको इसका फाइनल मेज़रमेंट, इसमें रख के फुटवेयर सब दिखाऊंगी। काफ़ी अच्छे साइज़ में बना है। ये जो स्टॉपर लगा है इसको आप अपने अकॉर्डिंग भी कम ज़्यादा कर सकते हो। सारे फुटवेयर रख के दिखाती हूँ। आप इसमें हील और फ्लैट दोनों रख सकते हो, ये आपकी मर्ज़ी है आप किस तरीके पहनते हो। फ्लैट पहनते हो अगर कोई दिक्कत है आप फ्लैट ही पहनते हो सिर्फ, तो आप इसकी पॉकेट को छोटा बना सकते हो। छोटा मतलब इसकी चौड़ाई कम ले सकते हो। जैसे मैंने 11 इंच पे लिया है, आप 9 और 10 पे बना सकते हो। बीच में काफ़ी स्पेस है तो मैंने अपने बेबी के भी फुटवेयर रख दिए हैं यहाँ पे। आप चाहो तो एक सर्कल को ट्रांसपेरेंट शीट से बना सकते हो ताकि विजिबल रहे क्या रखा है क्या नहीं। पर यहाँ पे एक ही footwear organizer है और इसमें सारे ही रखे तो क्या दिखना है क्या नहीं दिखना है, सब तो इसी में रखा हुआ है। तो मैंने ट्रांसपेरेंट शीट नहीं लगाया। आप कुछ भी क्रिएटिविटी करके इसमें आराम से एक शीट लगा सकते हो ट्रांसपेरेंट वाली ताकि विजिबल रहे। यहाँ पे फाइनल मेजरमेंट देखते हैं। देखिए पूरा जो इसका टोटल डायमीटर है वो 18.5 इंच है और इसकी जो हाइट है ये है 11.5 इंच। तो देखिए मैंने बनाया तो मुझे फर्स्ट टाइम थोड़ा टाइम लगा क्योंकि मुझे मेजरमेंट निकालना था, पर सारे मेजरमेंट बिल्कुल परफेक्ट है। आप इसको इसी तरीके बनाइए, अच्छे साइज़ में बनाए, काफ़ी फुटवेयर आपके आ जाते हैं और बहुत ईजी मेथड है। सारे पीसेज रेडी करने, सबको ज्वाइन करना है, कुछ भी नहीं है। आप चाहो तो इसमें लाइनिंग ऐड कर सकते हो। और एक चीज़ और, आप चाहो ना तो इसके फ्लैप पे एक पॉकेट ऐड कर सकते हो। पॉकेट किस लिए, जब भी आप इस तरीके के सॉक्स वगैरह पहनते हो ना, जो सर्दियों में या गर्मियों में पहने जाते हैं सैंडल वगैरह पे कुछ अच्छे होते हैं, जैसे मैं इस तरीके के पाउच में रखती हूँ। आप चाहो तो ऐसी ही पॉकेट ऐड कर लो, पॉकेट बना लो और उसको फ्लैप पे स्टिच कर लो। इससे क्या होगा, आपके सारे जो भी पैर में पहनने वाला जो भी सामान है ना, सब एक साइड में हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको स्टिच कर लेना है एक पॉकेट बना के। मैंने पॉकेट नहीं बनाया है, मैंने सिंपली से ऐसे ही रखा ना मैंने हैंडल बनाया, क्योंकि हैंडल पकड़ के तो नहीं उठाऊंगी, अगर उठाऊंगी तो पूरा नीचे से हाथ लगा के उठाऊंगी, तो मैंने हैंडल भी नहीं लगाया। आपको अब कुछ भी क्रिएटिविटी करनी है आप इसमें कर सकते हो। साइज़ बिल्कुल परफेक्ट है, साइज़ भी बहुत अच्छा है
और मेजरमेंट भी बिल्कुल परफेक्ट है। तो प्लीज़ मेरी मेहनत को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर आ चुके हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कर दीजिएगा। जल्दी मिलते हैं एक और यूज़फुल वीडियो के साथ। Thank you.